ISHAAN ने दिया मीडिया को करारा जवाब। REEVA ने ISHAAN से कही बड़ी बात, SAVI पर भड़का ISHAAN. दोस्तों, GUM HAI KISI KE PYAAR ME काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होता चला जा रहा है। आने वाले एपिसोड में आपको देखने को मिलेगा कि SAVI पर बुरी तरह से भड़का है ISHAAN. जिस तरह से SAVI ने सबके सामने ISHAAN की कहानी जो है वो बयां की, ऐसे में मीडिया वाले भी ISHAAN से करते हैं सवाल और अब ISHAAN ने दे दिया है मीडिया वालों को करारा जवाब और कह दिया है कि किसी भी लड़की की बातों में आकर काल्पनिक कहानी देखकर आप जज नहीं कर सकते। भोसले इंस्टीट्यूट ने हमेशा विमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा दिया है और ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर अक्का साहिब को संभालते हुए नजर आ रहा है ISHAAN और कह रहा है कि किसी की वजह से मैं आपको कभी गलत नहीं समझूंगा। दोनों गले मिलते हैं। दूसरी ओर REEVA ISHAAN के पास जाती है और उससे मांगती है माफी। ऐसे में ISHAAN कहता है, REEVA से तुम कितनी बार सॉरी कहोगी, कितनी चीजों के लिए माफी मांगोगी, यही सब चलता रहेगा। ऐसे में REEVA कहती है, अब मैंने तय कर लिया है, मैं तुम्हारा पीछा छोड़ दूंगी, मैं तुम्हें बार-बार दुख नहीं पहुंचाऊंगी, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारा इंतजार करूंगी। मैं उस दिन का इंतजार करूंगी जब तुम्हारे दिल से मेरे लिए नफरत हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी, लेकिन अब बार-बार तुम्हारा पीछा करके मैं तुम्हें परेशान नहीं करने वाली। ऐसे में क्या अब REEVA हो जाएगी पीछे, ये भी देखना इंटरेस्टिंग होगा। दूसरी ओर SAVI पर बुरी तरह से भड़का है ISHAAN. यहाँ पर SAVI की आजी आती है ISHAAN को मिलने। आजी कहती है कि हमने SAVI के लिए सत्कार समारोह रखा है, ऐसे में आपको भी आना है, आपने भी हमारे लिए बहुत कुछ किया है। लेकिन यहाँ पर SAVI पर बुरी तरह से भड़का है ISHAAN, इसीलिए साफ-साफ कह देता है मैं नहीं आने वाला और ये SAVI किसी भी सत्कार के लायक नहीं है। यहाँ पर आजी और SAVI के उड़ जाते हैं होश। अब देखना होगा SAVI की इस हरकत की वजह से क्या ISHAAN हमेशा के लिए SAVI से हो जाएगा दूर, इनका रिश्ता हो जाएगा खत्म। क्या लगता है आपको इस बारे में? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।